दोस्तो आज हम बात करेंगे विस्व के प्रचीन साथ अजूब में सामिल मिसर के पिरामिड के बारे और आप ये जान के हैरान भी होंगे कि आप पिरामिड के उपर भी चड़ सकते हैं लेकिन सिर्फ एक बार बट ऐसा क्यों चलिए आज वास्तु सिल्प के इस अचंबे को डिटेल करते हैं फैक्ट नमर 11 ये बड़ा अचंबो की बात है कि सभी पिरामिड नील नदी के पच्छिन तट पर ही बनाए गये हैं फैक्ट नमर 10 पिरामिड के फायदे भी हैं इसे पिरामिड का जादूई प्रभाव ही कहेंगे कि बाहर बहुत जादा गर्मी होने के बाद पिरामिड के अंदर का तापमान हमेशा 20 डिवरी सेल्सियस ही रहता है फैक्ट नमर 9 दोस्तों आप पिरामिड के उपर भी चड़ सकते हैं लेकिन सिर्थ एक बार क्योंकि यदि कोई टूरिष्ट ऐसा करता है तो जीवन पर उसके मिस्ट आने पर पैन लग जाता है इसके उपर चड़ने के लिए आपको 203 सिर्या चड़नी होगी फैक्ट नमर 8 आज से 4000 सार पहले पिरामिड सीसे की तरह चमकते थे क्योंकि इन्हें पॉलिस किये गए सफेद चुना पथर से कवर किया गया था यह सूरे की रोस्नी को रिफलेक्ट करते थे और इजराइल की पहाडियों से भी दिखाई देते थे और हो सकता है चांद से भ और अकेला ऐसा है जो अभी भी अस्तित्व में है फैक्ट नमर 5 कुफू का पिरामिड जिसे गीजा का ग्रेट पिरामिड भी कहा जाता है अब तक का सबसे उंचा पिरामिड है जिसकी अस्त्री उचाई 482.6 फिट थी जो उपर से 25 फिट ढह जाने के बाद अब 455.4 फिट रह गई है यह लगवग 3,871 साल तक दुनिया की सबसे उंची इमारत रहा लेकिं 1311 में इंग्लेंड के लोगों ने 524 फिट उंचा गिर्जा घर बनाकर यह रिकॉर्ट तोड़ दिया यह गिर्जा घर आज भी दुनिया का सबसे बड़ा उंचा फिजा है फैक्ट नमर 4 ग ग्रेट पिरामिड धर्ती का वो सबसे सटीक धांचा है जो उत्तर दिशा को बताता है विस्र के लोगों ने केवल जोतिस की मदद से हजारों साल पहले ऐसा कर दिखाया फैक्ट नमर 2 गीजा के ग्रेट पिरामिड के दर्वाजे इतने गजब तरीके से बनाया गया था कि 18 14,000 किलो वजन होने के बाद भी यह एक धक्के में फुन जाता था फैक्ट नमर 1 सबसे अधिक पिरामिड विस्र में नहीं बलकि स्टूडान में दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे पिरामिड के अंदर क्या है डीटेल प्रूफ के साथ वो वीडियो बहुत ही खास होने वाला है इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और अगर यह वीडियो पसंद आये तो ज़रूर से लाइक है थैंक्स पर वर्चिंट